हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? Hope you are well and doing great. Lesson first के बाद MPCE-012 का हम लेसन सेकंड कवर करेंगे, methods of behavioural assessment. Method of behavioural assessment. आप लोगों को अब लेसन फर्स्ट समझने के बाद इतना तो समझ में आ गया होगा कि साइको डायग्नोस्टिक क्या होता है। वहाँ पर हमने टेस्टिंग, असेसमेंट और क्लिनिकल प्रैक्टिस के बारे में स्टडी किया, कौन-कौन से डोमेन्स जहाँ से हम इंफॉर्मेशन को एसेस करेंगे उनके बारे में स्टडी किया, और सोर्सेज ऑफ असेसमेंट को हमने स्टडी किया। अब यहाँ पर हम कंप्लीट असेसमेंट को समझने जा रहे हैं धीरे धीरे, मतलब धीरे धीरे समझें, ठीक है। तो इस चैप्टर का जो मेन टॉपिक है वही बिहेवियरल असेसमेंट के मेथड्स, किन किन मेथड से आप किसी एक इंडिविजुअल के बिहेवियर को असेस कर सकते हैं। अभी नहीं, मैं बताता हूँ, देखिए आपको ना एक छोटा सा पॉइंट बताता हूँ, हो सकता है आपको एक क्लैरिफिकेशन मिले इससे। हम क्या कर रहे हैं, साइकोपैथोलॉजी को स्टडी कर रहे हैं। साइकोपैथोलॉजी समझ पा रहे हैं, साइकोपैथोलॉजी पढ़ रहे हैं भाई। क्लिनिकल साइकोलॉजी हमने ऑप्ट किया है, तो क्लिनिकल साइकोलॉजी में हम क्या कर रहे हैं, सब कुछ इस पे डिपेंड है, मेंटल डिसऑर्डर्स कि भाई किसी को मेंटल डिसऑर्डर है, किसी कोई अपनी मेंटल जो स्टेट से सफ़र कर रहा है, पता नहीं कौन कौन किस किस स्टेट से सफ़र कर रहा है। अभी कौन किस स्टेट से सफ़र कर रहा है ये हमें पता लगाना होगा, पता लगाने के बाद हमें उनको क्योर करना होगा, ट्रीटमेंट प्रोवाइड करना होगा एज ए क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, है ना। तो सबसे पहले हमने MPCE-001 के सेवन चैप्टर्स में ये डिस्कस किया भाई इस इस तरह के जो डिसऑर्डर्स इसे कहते हैं, इतने टाइप ऑफ डिसऑर्डर होते हैं, ठीक है। सात चैप्टर में जितने भी डिसऑर्डर्स हम कवर कर कर सकते थे हमने वो किए, बाकी के हम इनके बात करेंगे, ठीक है। अब जो सेकेंड बुक है साइको डायग्नोस्टिक में, अब यहाँ पर पहले में हमने क्या समझा, डिसऑर्डर्स किसे कहते हैं। सेकेंड बुक में हम ये देख रहे हैं अभी इन डिसऑर्डर्स को एसेस कैसे करेंगे, समझ पाए। थर्ड बुक में हम ये सोचेंगे कि हम ये ट्रीटमेंट कैसे, कौन कौन सी थेरेपीज इनको प्रोवाइड की जा सके। तो यही है मेथड ऑफ बिहेवियरल असेसमेंट। मान लीजिए किसी को जीएडी है, किसी को एसएडी है, या कोई भी एडीएचडी है, समझ रहे हैं, ये कोई भी डिसऑर्डर्स हैं तो हमें सबसे पहले उनको एसेस करना होगा, हमें इंफॉर्मेशन लेनी होगी। तो बिहेवियरल असेसमेंट, हालांकि मैं ये टॉपिक आपको समझा चुका हूँ बिहेवियरल असेसमेंट छोटा सा इन शॉर्ट टर्म में, फर्स्ट चैप्टर में, अभी हम इसको ब्रीफली डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप ये देखिए, असेसमेंट और बिहेवियर दो टर्म है, इसको समझने के लिए। असेसमेंट किसे कहते हैं, हमने MPC-03 में भी पढ़ा था। असेसमेंट क्या है, सिंपली हम क्या कर रहे हैं भाई, इंफॉर्मेशन इकट्ठा कर रहे हैं एक इंडिविजुअल से रिलेटेड, उसके साइकोलॉजिकल जो डिसऑर्डर से रिलेटेड, मेंटल डिसऑर्डर से रिलेटेड। अभी भाई हम असेसमेंट क्यों कर रहे हैं, असेसमेंट का मीनिंग इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं। इंफॉर्मेशन कलेक्ट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि उसके बिहेवियर में कहीं ना कहीं आपको कमी दिखाई दे रही है, या तो वो एक्सेसिव बिहेवियर शो कर रहा है, या फिर वो बिहेवियर शो नहीं कर रहा है, या फिर जो वो बिहेवियर कर रहा है वो प्रॉपर बिहेवियर नहीं है, या वो अपने जो नॉर्मल बिहेवियर्स किए जाते हैं उनके अकॉर्डिंग वो बिहेवियर शो नहीं कर रहा है। तो कहीं ना कहीं देखिए, एक और एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए आरव है यहाँ पर, ठीक है।
अब ये बॉय है यहाँ पर, ठीक है, आरव। अब आरव क्या है, इसका आईक्यू लेवल 25 है, हालांकि ये काफ़ी लो है। अब 25 आईक्यू लेवल है, ये आपको कैसे पता चला? क्योंकि वो मैथमेटिक्स, कोई भी सब्जेक्ट हुआ, मैथमेटिक्स नॉर्मली कंसीडर किया जाता है, लेकिन लाइफ के नॉर्मल एस्पेक्ट्स में, मतलब जो ज़्यादातर पॉपुलेशन कर सकती है उन कामों को ये आरव नहीं कर पा रहा, इसलिए हम कहेंगे कहीं ना कहीं ये किसी ना किसी डिसऑर्डर से सफ़र कर रहा होगा, या फिर आरव सफ़र कर रहा है, आप यूँ समझ लिया एंजाइटी से। इसको जे ए डी है, G A D, general anxiety disorder. हर एक लाइफ के एस्पेक्ट में इसको ना एक्सेसिव वरी होती है, अब क्या होगा, कैसे होगा, कौन मेरी हेल्प करेगा, आगे मैं क्या कर सकता हूँ, अनवांटेड इरेशनल थॉट पैटर्न है इसका। तो उस जनरल एंजाइटी मीन्स जो नॉर्मल इसकी जो एज ग्रुप के पर्सन, मान लीजिए आरव की एज ग्रुप ट्वेल्व है, ट्वेल्व ईयर ओल्ड है जो ये बॉय है। अब twelve year old, twelve year old boys कैसे होते हैं, मौज मस्ती करते हैं भैया ना, अपनी लाइफ में स्कूल में एंजॉय करना, इधर उधर बात करना, खेलना, इधर उधर से जो चीज़ें खाना, ठीक है। तो क्या होता है, वो उनके बिहेवियर से बिल्कुल अलग बिहेव कर रहा है, इसलिए हम क्या करेंगे, उसके पर्टिकुलर बिहेवियर में या तो चेंज लेके आएंगे, इंटरवेंशन करेंगे कि हम इसके बिहेवियर को चेंज करने की कोशिश करें। यही में हमारा अल्टीमेट है जो क्या होगा, मोटिव होगा बिहेवियर को, बिहेवियर को असेस करने का। तो यहाँ पर आप बिहेवियर असेसमेंट आप समझ गए होंगे हम क्या कर रहे हैं बिहेवियर असेसमेंट में। सिंपली एक इंडिविजुअल के बिहेवियर के बारे में इंफॉर्मेशन ले रहे हैं, बिहेवियरल असेसमेंट। चलिए अब हम थियरी को चलते हैं, इतना तो कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझा दिया, कौन कौन से मेथड्स हम बिहेवियर को असेस करने के लिए यूज करेंगे ये भी हम देखेंगे। सबसे पहले आता है बिहेवियर असेसमेंट की डेफिनेशन। तो अब इतना आपको समझ में आ गया, किसी को ऑब्जर्व करना, रिकॉर्डिंग करना, एनालाइज करना, स्पेसिफिक बिहेवियर जो वो शो कर रहा है और उनको मॉडिफाई करना, ये सब कुछ बिहेवियर असेसमेंट में आ जाता है। मेथड्स, यहाँ पर मेथड कौन से बताएं, डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन। आपको कैसे पता चलेगा, क्योंकि आपने ऑब्जर्व किया है कि ये बच्चे का बिहेवियर नॉर्मल नहीं है क्लास में, as a teacher, as a psychologist, है ना। सेल्फ रिपोर्टिंग, आपने उनको कोई टेस्ट दिया है ना, तो उससे आपको पता चला कि हाँ इसका बिहेवियर में कहीं ना कहीं कमी। इंटरव्यू से आपने उसका इंटरव्यू किया किसी एक बच्चे का। एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश करूंगा, बेहतर बेहतरीन एग्जाम्पल्स में देने की कोशिश करूंगा, आप समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। तो these method include checklist, rating skills, interviews and direct behaviour. I think ये मुझे क्लियर दिखाई नहीं दे रहा, आप इसको थोड़ा सा ना जूम करके देखिएगा। यहाँ पर ये बिहेवियरल इंटरव्यूज है, बिहेवियरल इंटरव्यूज, ठीक है, और यहाँ पर है बिहेवियर ऑब्जर्वेशंस। ऑब्जर्वेशंस ये थोड़ा बैकग्राउंड में जो ये फोटो लगे हैं ना, इसकी वजह से आपको थोड़ा प्रॉब्लम हो सकती है, अदरवाइज जब आप इसको जूम करेंगे आप इजीली इसको पढ़ सकते हैं।
अब बात आती है बिहेवियरल असेसमेंट, हमने देख लिया मेथड्स कौन कौन से यूज़ होंगे। अब मेथड्स अभी देखिए इतने से ही नहीं है, ऐसा नहीं है कि Chapter यहीं पर कवर हो गया, यहाँ पर इसको हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे। पर्पज़ क्या है इसका, हम इसको क्लिनिकल साइकोलॉजी में यूज़ कर सकते हैं, एजुकेशन पर्पज़ में हम इसको यूज़ कर सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजी में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इन सभी में हम यूज़ कर सकते हैं। और बिहेवियर को असेस करने के बाद जो इन्फॉर्मेशन हमें मिलेगी वो क्या करेगी, आइडेंटिफाइंग टारगेट बिहेवियर, ठीक है, आइडेंटिफाइंग टारगेट बिहेवियर। वो बिहेवियर, टारगेट बिहेवियर क्या होता है, वो behaviour which you want to be change, इसको आप बदलना चाहते हैं किसी एक इंडिविजुअल पर्सन। मॉनिटरिंग प्रोग्रेस, जो भी आप देखिए क्या करते हैं, मान लीजिए एडीएचडी का कोई पर्सन है आपके पास, ठीक है, आपने इंटरवेंशन से पहले उसके बिहेवियर को ऑब्जर्व किया, उसकी पूरी रिपोर्ट तैयार की। अब आप इंटरवेंशन दे रहे हैं तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी इंटरवेंशन सक्सेसफुल है, जब उसमें चेंज आपको दिखने को मिलेगा। तो मॉनिटरिंग प्रोग्रेस, असेसमेंट हमें हेल्प करती है हमारी प्रोग्रेस को मॉनिटर करने में, ठीक है। डिजाइनिंग इंटरवेंशंस, किस तरह की इंटरवेंशंस हम उसे दे सकते हैं, ये जानने से आ, हाँ ये जानने से जानने के लिए हमें उसके बिहेवियर को असेस करना होगा कि हाँ भाई इस इस इंडिविजुअल पर्सन को ये प्रॉब्लम है तो इसके लिए हम ये वाली इंटरवेंशन सही रहेगी, ये वाली थेरेपी सही रहेगी, इस पर्सन का ये बिहेवियर है तो हम इसके लिए ये क्लासिकली ऑपरेंट कंडीशन लगा सकते हैं। समझ पा रहे हैं बिहेवियरल असेसमेंट कैसे हेल्प करेगी। अब एक टर्म आपको देखने को मिलेगी, वो है ट्रेडिशनल असेसमेंट। ट्रेडिशनल असेसमेंट क्या कहती है भाई, ट्रेडिशनल असेसमेंट ये कहती है जैसे कि स्टैंडर्डाइज टेस्ट हो गया, नॉर्मल फिक्स्ड क्राइटेरिया है। आपने मान लीजिए जैसे कि होता है ना कि आपको हम कहें जैसे कि होता है ना कि एग्जाम में स्कूल स्कूल टाइम में क्या होता है कि आपको हंड्रेड मार्क्स का टोटल, जो टोटल मार्क्स होते हैं आपके हंड्रेड होते हैं और उसमें से आपको I think thirty seven marks है जो अटेन करने होते हैं इन ऑर्डर टू पास, है ना। तो आपको पास होने के लिए थर्टी सेवन मार्क्स, सिर्फ सैंतीस नंबर आपको लेके आने हैं। तो standardise test, questionnaire, number of questions, ठीक है, इंटरव्यू, इंटरव्यू वहां भी था यहाँ भी है, कुछ यहाँ पर मैच होंगे दोनों में, ठीक है। Other structured measure to assess various aspect of individual psychology functioning such as intelligence, personality, aptitude, psychopathology. देखिए बिहेवियर असेसमेंट में ना ये सब कुछ आ जाएगा। कहने का मतलब है जब आप ट्रेडिशनल असेसमेंट यूज कर रहे हैं means we are trying to assess specific aspect of life of an individual. समझ रहे हैं कि आप इंटेलिजेंस को मेजर कर रहे हैं, आप ट्रेडिशनल असेसमेंट यूज करें, स्टैनफोर्ड बिने टेस्ट लगा दीजिए, वेक्सलर इंटेलिजेंस टेस्ट लगा दीजिए, समझ रहे हैं। एप्टीट्यूड टेस्ट लगा रहे हैं तो एप्टीट्यूड का कोई टेस्ट उठा के लगा दीजिए, साइकोपैथोलॉजी को इनका टेस्ट लगा दीजिए, समझ पा रहे हैं। मेथड्स की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होगा कि हम क्वेश्चनायर दे सकते हैं, scoring the response according to establish criteria. पहले से ही फिक्स्ड है कि आपने अगर इतना अटेन किया, मान लीजिए आईक्यू का क्या कहेंगे, अगर सेवेंटी टू एट्टी फाइव है तो हम कह देंगे भाई नॉर्मल है, है ना। ये फिक्स्ड क्राइटेरिया है, अगर आपने इतना अटेन कर लिया तो इसका मतलब आप normal probability sorry normal population में कंसीडर किए जाएंगे। अदरवाइज या तो आप ज़्यादा ही सुपीरियर स्टूडेंट होंगे या फिर ज़्यादा ही लोअर ग्रेड के स्टूडेंट होंगे। लोअर ग्रेड नहीं कहेंगे हम यहाँ पर, हम कहेंगे आप थोड़े से ना इंटेलिजेंट नहीं होंगे, है ना, तो वो तो ज़्यादा मेंटल रिटार्ड में चले जाएंगे, जैसे ट्वेंटी या सिक्सटीन के पास। अब पर्पज़ की बात करते हैं तो पर्पज़ हमारे ट्रेडिशनल असेसमेंट कहाँ कहाँ हेल्प करेंगे। अब देखिए इंटेलिजेंस आपकी हेल्प कर सकता है आपकी करियर चूज करने में, है ना, तो डिसीजन मेकिंग में हम बोल सकते हैं, रिसर्च में हमारी हेल्प करता है, ऑर्गेनाइजेशनल सेटिंग में हम हेल्प कर सकते हैं भी हाँ हमारी ऑर्गेनाइजेशन में किस तरह के लोग चाहिए उसी तरह से हम अपने टेस्ट को कंडक्ट कर सकते हैं। इस डिपार्टमेंट में ये वाले हमें लोग चाहिए, इस तरह के जो जिनके अंदर ये वाली कैरेक्टरिस्टिक्स या ट्रेट्स अवेलेबल हों हम उन लोगों को जॉब देंगे। समझ पा रहे हैं? तो ट्रेडिशनल असेसमेंट किस तरह हमारी हेल्प करेगी। अब हम बात करते हैं असेसिंग टारगेट बिहेवियर। एक टॉपिक है कि आप टारगेट बिहेवियर और सेलेक्टिंग द टारगेट बिहेवियर। पहली बात ये समझना कि टारगेट बिहेवियर क्या है। देखिए मैंने जैसे कि कहा कि किसी पर्सन को क्या है भाई, जीएडी, ठीक है। अब जब किसी को जीएडी होती है, जनरल एंजाइटी डिसऑर्डर्स, ठीक है, तो हम क्या देखते हैं यहाँ पर, उसको एंजाइटी तो होगी ही, ठीक है, हो सकता है उसको डिप्रेशन भी हो, ठीक है, हो सकता है भाई वो सैडनेस, एक्सेसिव वरी, ठीक है, इस तरह के सिम्टम्स आप बोल सकते हैं हम उनको, समझ रहे हैं। तो अब देखिए यहाँ पर असेसिंग टारगेटिंग बिहेवियर का मीनिंग क्या है। आप टारगेट बिहेवियर मीन्स वो बिहेवियर जो एक इंडिविजुअल की लाइफ को अफेक्ट कर रहा है। मीन्स यहाँ पर हम कहेंगे anxiety, depression, sadness, excessive worry, ये सभी टारगेट बिहेवियर है, ठीक है। अब सेलेक्टिंग टारगेट बिहेवियर मीन्स इस सभी बिहेवियर में से उस एक इंपॉर्टेंट, जो सबसे इंपॉर्टेंट बिहेवियर है, अगर जिसको हम चेंज कर देंगे तो इन सभी में आपको चेंज देखने को मिलेगा, वो होता है selecting target behaviour. Target behaviour का मीनिंग आप यहाँ पर समझ रहे होंगे कि जिस बिहेवियर को हम चेंज लेके आना चाहते हैं, जिस बिहेवियर को हम रिमूव करना चाहते हैं, जिस बिहेवियर में हम कुछ ना कुछ बदलाव लेके आना चाहते हैं। मीन्स अगर आप देखेंगे ना जनरल एंजाइटी टेस्ट में आई थिंक एक्सेसिव वरी ये सबसे मेन सिम्टम है। अगर हम एक्सेसिव वरी को कर, कर देते हैं या बिल्कुल ख़त्म कर देते हैं तो यहाँ पे सैडनेस भी नहीं रहेगी, डिप्रेशन भी नहीं रहेगा, एंजाइटी भी नहीं रहेगी। समझ पा रहे हैं? समझ पा रहे हैं? तो एक्सेसिव वरी क्या होगा यहाँ पर, सेलेक्टिंग टारगेट बिहेवियर, ठीक है। अब चलिए थियरी को पढ़ते हैं। असेसिंग टारगेट बिहेवियर क्या होता है। अब ये इन्वेस्टिगेटिव फेज है जहां पर आप गैदर करेंगे information about specific behaviour you want to understand और modify. It's a detective work for behaviour. यहाँ पर आप क्या करेंगे, सबसे पहले clearly define the specific observable actions you are interested in. Gathering baseline, gathering baseline means how often, how long the target behaviour currently occurs. कितना नॉर्मली आप बिहेवियर को देख पा रहे हैं। जैसे कि हमने जीएडी का एग्जांपल लिया, तो एक पर्सन कितना लंबे समय तक डिप्रेशन फील कर रहे हैं, कितना लंबे समय तक excessive thought, irrational thought pattern रख रहा है। How often, how often means normally मान लीजिए अगर ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं दिन में, तो मान लीजिए कोई पर्सन फिफ्टीन आवर्स स्पेंड कर रहा है अपने ऐसी सोचने में बेकार में, बहुत ज़्यादा हो जाते हैं ये, वैसे ही लग रहा है आपको पंद्रह घंटे मैंने लिख दिया, कोई सिक्स आवर्स, तो ये बेस लाइन को डाटा को गैदर कर, समझ पा रहे? चूजिंग असेसमेंट टेक्निक, आप कैसे असेस करेंगे इसको? इन कुछ टेक्निक्स की हेल्प से, डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन से आप देख पा रहे हैं कि हाँ हमारा बच्चा ना ज़्यादा डिप्रेस डिप्रेशन में है, या हम कहीं ज़्यादा वर्कलोड की वजह से वो थोड़ा डिप्रेस्ड फील कर रहा है, सैड है बच्चा, तो डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन। सेल्फ मॉनिटरिंग से आप क्या कर सकते हैं, देखिए सेल्फ मॉनिटरिंग की ना सबसे अच्छा एग्जाम्पल मैं देने की कोशिश करूँ, ये एग्जाम्पल आपका पूरी वीडियो में हेल्प करेगा। आपके मोबाइल फ़ोन में ना एक एप्लीकेशन होगा, आजकल सभी मोबाइल फ़ोन में है भाई, डिजिटल वेलबींग, आई थिंक सभी में होगा, रियलमी के फ़ोन्स में ज़्यादा है, ठीक है। अभी डिजिटल वेलबींग क्या करता है, आप जब उस फ़ोन के ऐप को ओपन करेंगे ना तो आपको पता चलेगा how much time you spend on the social media accounts या social media applications, for example Facebook, LinkedIn, Instagram, WhatsApp, वो काफ़ी सारे होंगे, ठीक है। स्नैपचैट भी आजकल काफ़ी मशहूर है। तो क्या है कि डिजिटल वेलबींग हेल्प करता है ये बताने में कि आपने कितना टाइम अपने दिन का कहाँ पर यूज़ किया मोबाइल फ़ोन में, आपका स्क्रीन टाइम क्या था, आपने कितनी बार लॉक किया, कितनी बार अनलॉक किया, समझ पा रही है, ये सारी इंफॉर्मेशन वहाँ पर मिलती है आपको। और यही क्या है, सेल्फ मॉनिटरिंग। सेल्फ मॉनिटरिंग, समझ पा रहे हैं। Individual track their own behaviour using a diary, checklist और ऐप। आप ऐप की हेल्प से, हो सकता है आप चेकलिस्ट की मदद कर मदद से आप खुद को ऑब्जर्व कर रहे हैं, डायरी की हेल्प से आप नोट करते हैं ना, डायरी मूवीज में दिखाते हैं। बिहेवियर रेटिंग स्किल्स, इंटरव्यू, इनमें से किसी भी एक टेक्निक का यूज़ करें या सभी का यूज़ करें और असेसमेंट आप असेस इंफॉर्मेशन को असेस करें, ठीक है। एनालाइजिंग द डाटा, अब यहाँ से आपको डाटा को एनालाइज करना होगा, उनमें पैटर्न फाइंड आउट करना होगा, रिलेशन निकालिए, ठीक है, सब कुछ आपको फाइंड आउट करना होगा। और अल्टीमेटली आपको क्या करना होगा, selecting the target behaviour. Selecting the target behavior means this is the decision making phase where you choose the specific behavior to focus on based on the assessment finding. जितना भी आपको पता चला जीएडी के बारे में, आपने देखा कि excessive worry is the main point, है ना, तो हमें कहां पर फोकस करना होगा, एक्सेसिव वरी पे, हमें इनको रेमेडी देना होगा, समझ पा रहे हैं। तो relevance and importance is the main important, समझ रहे हैं। तो हमने एक ऐसा बिहेवियर चूज किया जो किसी की इंडिविजुअल की लाइफ में उसको सबसे ज़्यादा इफेक्ट कर रहा है, समझ रहे हैं। अब मेजरेबिलिटी का क्या मीनिंग है, चेंजेबिलिटी का क्या मीनिंग है, पॉजिटिव इंपैक्ट का क्या मीनिंग है। मान लीजिए हमने एक्सेसिव वरी को देखा तो वो मेजरेबल होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? इससे हम अपनी जो प्रोग्रेस है उसको क्या कर पाएंगे, ट्रैक कर पाएंगे, मॉनिटर कर, कर, कर पाएंगे, समझ पा रहे हैं। चेंजेबिलिटी मीन्स हमें उन्हीं बिहेवियर को चेंज करने की कोशिश करनी है जो चेंजेबल हो, समझ रहे हैं। क्यों? क्योंकि कुछ इनहेरिटेड ट्रेट्स होते हैं जो हमें प्रीडिस्पोज्ड होते हैं कुछ ट्रेट्स के रिगार्डिंग, तो उनको हम चेंज नहीं कर सकते, that is totally That may be totally waste of time, है ना। तो पॉजिटिव इम्पैक्ट की बात करते हैं, एक ऐसा behaviour that will a positive outcome जो लेकर आए, हमें उन बिहेवियर्स को चूज करना होगा। जैसे कि एक्सेसिव वरी को अगर हम खत्म कर देंगे तो एक इंडिविजुअल के हेल्थ पर पॉजिटिव इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा। ओके, अब बात करते हैं सेल्फ रिपोर्ट मेथड। सारा का सारा चैप्टर इसी पे ही डिपेंड करेगा आपका। अब तक हमने असेसमेंट को समझा, क्या होती है असेसमेंट। अब सेल्फ रिपोर्ट मेथड, देखिए हमने Behavioral Assessment शुरू से पढ़ रहे हैं, Behavioral Assessment के मेथड चैप्टर का नाम है। अभी ये जो सेल्फ रिपोर्ट मेथड है ना, ये सभी क्या है, हमारी हेल्प करेंगे Behavioral Assessment. आप कह सकते हैं बिहेवियर को असेस करने के ये सभी मेथड्स हैं। सेल्फ रिपोर्ट मेथड्स एक उनमें से एक है, जिनमें आप है जो क्या करेंगे, इंटरव्यू हो गया, ठीक है, उसके बाद हम क्वेश्चन आया, rating scales, thought listening and aloud process, तो डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन, तो ये सभी क्या हैं, बिहेवियर को एसेस करने के डिफरेंट डिफरेंट मेथड। इस चैप्टर से क्वेश्चन बनेगा, देख लेना आप एग्जाम्स में, ठीक है। तो अभी हम शुरू कर कहाँ से कर रहे थे, self report methods. Self report method को आपको पढ़ के ये तो समझ में आ रहा होगा भाई कोई ऐसी रिपोर्ट जो हम खुद, है ना, खुद ऑब्जर्व करेंगे, वहां से हमें कुछ रिजल्ट्स मिलेंगे, हम उनसे जो एस्टिमेट लगा सकते हैं। तो self report inventory is a personality inventory in which a person is asked which of a list or a trait and characteristics describe her him to indicate which behavior hypothetical choices he or she would like. तो अब देखिए भाई, इसमें ना इसका एग्जाम्पल क्या लें, आ, आप लोगों ने ना यूट्यूब देखा होगा, है ना, आप डेली चलाते होंगे यूट्यूब, है ना। तो यूट्यूब पर क्या होता है भाई, आपसे ना कई बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ब्रांड से रिलेटेड, ठीक है, कि आप इस ब्रांड को लेकर आपकी पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, आपने इस ब्रांड का नाम कहाँ सुना, क्या आपने कभी इस ब्रांड से शॉपिंग की है, या कभी आप इस ब्रांड के शोरूम में गए हैं, क्या आपकी सिटी में ये पर्टिकुलर ब्रांड है। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपसे नॉर्मली पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। अब वो आपके ऊपर डिपेंड है, आप उनके क्वेश्चंस के जवाब देते हैं या नहीं देते। हालांकि हम सभी स्किप करते हैं, ये भी हमारी ह्यूमन टेंडेंसी है ना। तो क्या होता है कि भाई जो वो टेस्ट आपको दिया जा रहा है ना, वो सेल्फ रिपोर्ट मेथड के आप एक एग्जाम्पल से समझ लीजिए, सम-, ये एग्जाम्पल हो सकता है, ठीक है। कैसे वहां पर एक नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके सामने दे दिए जाते हैं, आप अपनी राय, अपना बिहेवियर बता रहे हैं कि हाँ भाई मैं इस देश का निवासी हूँ, ठीक है, या मैं इस कंट्री से बिलोंग करता हूँ, मैं इस डिस्ट्रिक्ट में रह रहा हूँ और इस पर्टिकुलर एरिया से ये सर्वे यूट्यूब के द्वारा किया गया है, जहाँ से हमें पता चला, मान लीजिए 100 में से, अ, 90 लोगों ने ऐसा सर्वे में इंटरेस्ट दिखा दिया, ऐसा होता नहीं लेकिन दिखा दिया मान लीजिए, तो उससे यूट्यूब को पता चलेगा आपका बिहेवियर क्या है एक पर्टिकुलर ब्रांड को लेकर। समझ पा रहे हैं सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स, है ना, समझ पा रहे हैं कैसे काम करते हैं ये एड्स और सर्वेज, समझ रहे हैं। तो ये क्या है, सेल्फ रिपोर्ट इन्वेंट्री से पर्सनैलिटी इन्वेंट्री, कहीं ना कहीं आपका इंटरेस्ट वो जान जाएंगे उन क्वेश्चंस के आंसर करने पर, ठीक है। This type of test is often presented in a paper, pencil format और on a computer. ये कहीं भी आप एडमिनिस्टर कर सकते हैं। और present a number of questions, काफ़ी सारे नंबर्स ऑफ क्वेश्चंस होते हैं वहाँ पर। May or may not be describe certain quality और कैरेक्टरिस्टिक ऑफ टेस्ट सब्जेक्ट। हो सकता है वो ब्रांड आपने कभी सुना ना हो, हो सकता है वो आप जो ब्रांड आप यूज़ करते हैं वो भी हो, लेकिन यहाँ पर ये specific example self report method का नहीं है। कभी आप इसको इसे कंप्लीटली, अ, मिलाने की कोशिश करें, ये सिर्फ समझाने के लिए है। अब सेल्फ रिपोर्ट मेथड है तो इसका सीधा सा मतलब है कि आप अपने, हम बिहेवियर असेसमेंट कर रहे हैं तो फॉर एग्जांपल मैं आपके बिहेवियर को असेस करना चाहता हूं, तो मैंने हंड्रेड क्वेश्चंस का एक टेस्ट बना दिया जिसमें मैं आपकी पर्सनैलिटी को असेस कर पाऊंगा, तो उसको हम कहेंगे सेल्फ रिपोर्ट मेथड। हो सकता है उस टेस्ट के जो क्वेश्चंस हैं वो आपकी पर्सनैलिटी में से मैच खा भी रहे हों और ना भी मैच मिल रहा हो उनका, ठीक है। तो सेल्फ रिपोर्ट मेथड ये है। उनमें से कुछ एग्जाम्पल्स अब ये समझ आएगा आपको कि ये सेल्फ रिपोर्ट जो मेथड्स आपने पढ़ा तो, लेकिन ये किस तरह के होते हैं, तो उनके भी टाइप्स हैं, एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि M M P I two, मिने, अ, मिनेसोटा मल्टीफेजिक पर्सनैलिटी इन्वेंट्री। अब ये सेल्फ रिपोर्ट इन्वेंट्री है, समझ, सेल्फ रिपोर्ट इन्वेंट्री क्यों? इसमें 500 ट्रू फॉल्स आइटम्स होती हैं जिसमें से आप है जो उनको ट्रू और फॉल्स पर है जो मार्क करेंगे अपने अकॉर्डिंगली, ठीक है, और उनके आंसर से ये रिपोर्ट निकल के आएगी कि आपकी पर्सनैलिटी कैसी है, आपकी जो थिंकिंग कैसी है, समझ रहे हैं। तो ये सभी है जो M M P I two के थ्रू हेल्प से हम कर सकते हैं। तो M M P I two is inventory design to assess various aspect of personality को एसेस करने के लिए, साइकोपैथोलॉजी को, कि बच्चे को डिसऑर्डर है या नहीं है। ऐसा होता है ना कि मान लीजिए अगर मैं फॉर एग्जांपल ये बताऊं कि आपको छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आ रहा है, आप एक जगह फोकस नहीं कर पा रहे हैं, तो आप कहेंगे येस ट्रू, हाँ मुझे गुस्सा आ रहा है, ट्रू। आप ज़्यादा एक, आप आधा घंटे से ज़्यादा कहीं पर बैठ नहीं सकते, नहीं, आप कहेंगे बिल्कुल नहीं, मैं दस मिनट से भी कम बैठ नहीं सकता। तो कहीं ना कहीं हम किसके सिम्टम शो करें, ए डी एच डी के शो करें, समझ पा रहे हैं। तो ये क्या है, M M P I two में इस तरह के नंबर ऑफ क्वेश्चंस 500 अराउंड क्वेश्चंस होते हैं और ये यूज्ड किए जाते हैं clinical forensic setting to aid in diagnose of mental disorders को डायग्नोज करने के लिए, पर्सनैलिटी ट्रेट्स को असेस करने के लिए, इवैल्यूएशन ऑफ साइकोपैथोलॉजिकल सिम्टम्स को इवैल्यूएट करने के लिए। अभी ये जो डिसऑर्डर्स हैं इनमें भी हमारी हेल्प करते हैं, जैसे कि depression, anxiety, paranoia, schizophrenia, personality disorder. ये हमने डिस्कस नहीं किया, हम डेफिनेटली इनको डिस्कस करेंगे, ठीक है। जब हम इनको डिस्कस करेंगे तब हम आपको याद दिलाएंगे कि हमने M M P I two के बारे में स्टडी किया है, तो आप इनको रिकॉल कर पाएंगे, समझ पा रहे हैं। तो ये सभी हमारी हेल्प करते हैं सेल्फ रिपोर्ट इन्वेंट्रीज, ठीक है। नेक्स्ट आती है सिक्सटीन पी एफ, काफ़ी फेमस रहा है।
पर्सनैलिटी फैक्टर, अब ये 16 पर्सनैलिटी फैक्टर किसने दिया था भाई? रेमंड कटल ने। हमने क्या किया इसको M P C zero zero one में हमने इसको डिस्कस किया था, है ना। तो M P C zero zero one psychology first year, भूल गए क्या? तो 16 प्राइमरी पर्सनैलिटी ट्रेट इन्होंने बताई, 16 तरह की है जो पर्सनैलिटी ट्रेट जिसमें भी आपकी मैच करेगी वो आपकी पर्सनैलिटी होगी। अब यहाँ पर उन सभी के यहाँ पर नाम बताए गए हैं, जैसे कि warmness, warmth, reasoning, emotional stability, dominance, liveliness, rule consciousness, ये सभी आप पढ़िएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है कैलिफोर्निया साइकोलॉजिकल इन्वेंट्री CPI। अब ये CPI I think medical line में भी यूज होता है ना, इसको CPI दो, है ना। तो ये वो वाला CPI नहीं है भाई, ये है California psychological inventory, self report inventory है ये भी। इसको डिज़ाइन किया गया है किसको एसेस करने के लिए, पर्सनैलिटी ट्रेट्स को, attitude related to vocational interest, interpersonal behaviour, personal adjustment. इसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं जो कि करियर काउंसलिंग में, ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट में, पर्सनल सिलेक्शंस में हमारी हेल्प करते हैं। अब CPI मेजर क्या करेगी? Sociability, self control, empathy, achievement, orientations, intellectual efficiency, flexibility, ये सभी है जो इनकी हेल्प से हमें जो CPI की हेल्प से मेजर कर सकते हैं किसी भी इंडिविजुअल पर्सन के। तो आपको ये समझ में आ रहा होगा कि जब आप किसी को एसेस करना चाहते हैं ना, तो मान लीजिए आप क्या कर रहे हैं, 16 PF लगा रहे हैं, कैलिफोर्निया CPI लगा रहे हैं, MMPI लगा रहे हैं, तो आपको यहाँ से इनके बिहेवियर से रिलेटेड काफ़ी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। समझ पा रहे हैं? अब कुछ स्ट्रेंथ और वीकनेसेस हमने सेल्फ इंटरेस्ट इन्वेंट्रीज की, हालांकि एग्जाम में क्वेश्चन नहीं मिलेगा तो ये आपका होमवर्क है, ये आपको पढ़ना होगा, ठीक है। आगे चलते हैं हम format of self report inventories. अब सेल्फ रिपोर्ट इन्वेंट्रीज में और भी कुछ मेथड्स है जो हम यूज कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहले इंटरव्यू आता है। अब जो इंटरव्यू है ना, जनरली आप कहीं भी जाएं, आप जॉब के लिए जाएं, ठीक है, तो आपका पहले इंटरव्यू होगा। अब इंटरव्यू को ना ऐसा कंसीडर कर लिया जाता है कि भाई हम यही सोच रहे हैं कि इंटरव्यू, अरे भाई हमसे ना जो प्रोफाइल, हमारी स्ट्रेंथ, वीकनेसेस ये पूछी जाएंगी। लेकिन in clinical perspective, in psychology, interview का मीनिंग ये है कि हम अपने अंदर की इंफॉर्मेशन, एवरी सिंगल इंफॉर्मेशन कोशिश कर रहे हैं कि सामने जो हमारे बैठा है counsellor, clinical counsellor, social worker, कोई भी हो सकता है, उससे हम उन इंफॉर्मेशन को शेयर करें, वो इंफॉर्मेशन को कॉन्फिडेंशियल रखेंगे, ठीक है। अब उस इंफॉर्मेशन के बिहाफ पर हम उन प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाल पाएँ जिनसे हम सफ़र कर रहे हैं, ये इंटरव्यू है, है ना। तो अब वो जॉब वाला इंटरव्यू नहीं है, ये इंटरव्यू इंटरव्यू वाला है क्लिनिकल सेटिंग में, ठीक है। तो क्लिनिकल इंटरव्यू इसको हम बोलेंगे इज ए स्ट्रक्चर्ड हो सकता है, सेमी स्ट्रक्चर्ड कॉन्वर्जेशन एक क्लिनिशियन और काउंसलर के बीच में, ठीक है। सॉरी, क्लिनिशियन और काउंसलर नहीं, बल्कि क्लिनिशियन और वो पर्सन जो जिसको हेल्प चाहिए, ठीक है, जिनको कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है या कोई मेंटल हेल्थ सर्विसेज जिसे जिन्हें चाहिए, ठीक है। तो अब ये सभी यूज़ करते हैं इंटरव्यू, ठीक है। अब ये सारी बेसिक इंफॉर्मेशन है जो इंटरव्यू के रिगार्डिंग हमने यहाँ पे लिखी हुई है, तो आप इनको आराम से पढ़ेगा, ठीक है। अब कुछ स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू हो सकता है, अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू हो सकता है, सेमी स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू हो सकता है। अब ये स्ट्रक्चर्ड, अनस्ट्रक्चर्ड और सेमी स्ट्रक्चर्ड क्या होते हैं भाई? स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू ऐसे होते हैं जहाँ पर जो इंटरव्यूअर होता है वो इंटरव्यूई से बिल्कुल सेम क्वेश्चन पूछेगा। जैसे कि हमारे जो बेसिक क्वेश्चंस होते हैं काउंसलिंग सेशंस में, सबसे पहले हम उनका नाम पूछेंगे, है ना, कि आपकी लाइफ में कैसा क्या चल रहा है, नाम क्या है, फादर नेम क्या है, आपकी एज क्या है। ये सिर्फ बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है जो हमें गैदर करनी होती है हर एक क्लाइंट से। तो स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू उसका एक एग्जाम्पल हो सकता है। अनस्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू, आपको ये प्रॉब्लम है, अच्छा ये अब वो बताएगा कि मुझे ना ज़्यादा सोचने, काफ़ी बार मैं ना बस सोचता ही रहता हूँ, मुझे ये वाली प्रॉब्लम है, मुझे लगता है कि मैं एक्सेसिव वरी करता हूँ, बच्चे ने बताया। तो आपने कहा कि आपको पता है कि क्या आप बता सकते हैं कि आप कब से ऐसा सोच रहे हैं। मीन्स यहाँ पर क्या किया जा रहा है, ओपन एंडेड क्वेश्चंस का यूज़ किया जा रहा है। मीन्स सामने वाला ही हमें क्वेश्चंस दे, देता जा रहा है या टॉपिक देता जा रहा है कि हमें कहाँ कैसे कौन से क्वेश्चन से क्वेश्चन लिंक करना है और उनसे पूछना है। हमारा अल्टीमेट मोटिव क्या है भाई, कि हम वहाँ पर इंफॉर्मेशन को गेन करना चाहते हैं, जितना हो सके डीपली इंफॉर्मेशन हम उनसे गेन कर सकें, फिर उनकी हेल्प करेंगे। सेमी स्ट्रक्चर्ड क्या होता है कि आप दोनों का मिक्सअप आप यूज़ कर रहे हैं, स्ट्रक्चर्ड भी अनस्ट्रक्चर्ड। तो हम क्या कहेंगे, क्लिनिकल इंटरव्यू सेटिंग में वो स्ट्रक्चर्ड और सेमी स्ट्रक्चर्ड हालांकि हम यूज़ करते हैं, ठीक है। अब इसके कुछ एडवांटेज भी यहाँ पर बताए गए हैं। ये फ्लेक्सिबल है, ठीक है, हम इंटरव्यूअर सॉरी इंटरव्यूई के बेस पर या हमारे क्लाइंट के बेस पर क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं, ठीक है। रिगार्डिंग द क्लाइंट फंक्शनिंग के हाल डिपेंड करता है हमारी interview progress. As the interview progress it become more focused on specific problem, potential control variables. Interview also provide an opportunity to directly observe the client behavior, begin developing a therapeutic relationship. Therapeutic relationship करने से पहले या उसके दौरान हम क्या कर सकते हैं इंटरव्यू की हेल्प से, कि हम उनके बिहेवियर को ऑब्जर्व कर सकते हैं, कर सकते हैं हम उनकी बॉडी लैंग्वेज को ऑब्जर्व कर सकते हैं, उनके फेशियल एक्सप्रेशन को ऑब्जर्व कर सकते हैं, समझ पा रहे हैं कितना नर्वस है बच्चा, ये सब कुछ चीज़ें इंटरव्यू हमें बिल्कुल, हम ये कहते हैं ना साक्षात्कार, इंटरव्यू को हिंदी में आई थिंक साक्षात्कार बोलते हैं। साक्षात्कार मीन्स आप जब किसी से फेस टू फेस मिल रहे हैं, उनसे बात कर रहे हैं, तो उनके इंटरेस्ट, बॉडी लैंग्वेज से आप काफ़ी कुछ एस्टीमेट लगा सकते हैं। और एस्टीमेट लगाने का मतलब जजमेंट करना बिल्कुल नहीं है। एज ए काउंसलर हमें ये शोभा नहीं देता कि हम किसी को जज करें, ठीक है। तो अब उसके बाद आता है एडवांटेज और डिसएडवांटेज इंटरव्यूज़ के, तो ये आपको खुद पढ़ना होगा, दो होमवर्क मैंने आपको दे दिया है, ठीक है। क्वेश्चनरी की बात करते हैं, क्वेश्चनायर्स। तो क्वेश्चनायर क्या होता है, एक, एक और अलग है जो असेसमेंट का मेथड है क्वेश्चनायर। अभी क्वेश्चनायर कैसे हमें किसी को असेस करने में हेल्प करता है, क्वेश्चनायर क्या है भाई, हम क्या कर रहे हैं, क्वेश्चंस बना रहे हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस हमने एक पैटर्न सेट किया है, वो क्वेश्चंस हम सामने वाले को देंगे, वो उसके आंसर करेगा और उन आंसर के बिहाफ पर हमें कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगी। सिंपल क्वेश्चन वही तो होता है। तो it is use to assess symptoms को, personality, psychosocial functioning and other factor जो किसी भी ट्रीटमेंट प्लानिंग में हमें हेल्प करेगा। तो क्वेश्चनायर का मीनिंग क्या है? जैसे कि मैंने आपको कहा कि आपको ये प्रॉब्लम है कि आपको आ, मैं दस, क्या आप दस मिनट तक लगातार काम कर सकते हैं? तो ये भी तो एक क्वेश्चन है। उन्होंने कहा नो, मैं नहीं कर सकता, नो I can't work. उन्होंने कहा कि आ, कि आप आराम से आधा घंटा बैठ सकते हैं, मान लीजिए क्वेश्चन ये है, तो आप कहेंगे नो मैं नहीं बैठ सकता, आधे घंटे नहीं, मैं दस मिनट नहीं बैठ सकता, मैं तो सिर्फ दो मिनट बैठ सकता हूँ, वो भी बिल्कुल मुश्किल से। तो ये सभी सिम्टम्स इन क्वेश्चंस के आंसर जब वो करेगा एक क्लाइंट, तब आपको पता चलेगा अरे यार ये तो एडीएचडी का पेशेंट है, कहीं ना कहीं ये सिम्टम शो कर रहा है एडीएचडी के, है ना। तो questionnaire are a structured method of data collection that involve presenting individual with a series of questions designed to gather specific information about their attitude, belief, behaviour, experience and other relevant factors, जो भी आप वहाँ से इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं। तो ये हमारी हेल्प करते हैं क्लिनिकल असेसमेंट में, रिसर्च में, collect data from individual in standardized format, simple, है ना। तो questionnaire can be very widely in their format and content, they may include multiple choice question हो सकता है, ऐसा देखा है ना। अभी देखिए क्वेश्चनायर का एक और एग्जांपल, आपने कभी कभी क्या भाई देखिए क्वेश्चनायर में आप क्या कर सकते हैं भाई, आपके एग्जाम होते हैं, एग्जाम में मान लीजिए डिफरेंट असेसमेंट मेथड्स आपसे पूछ लिए जाते हैं, तो ये भी तो एक क्वेश्चन है। अब अगर आप इस क्वेश्चन का आंसर पर्टिकुलरली या हम कहें बिल्कुल स्पेसिफिकली दे पा रहे हैं, स्पेसिफिकली देने का मीनिंग क्या है, आप इंटरव्यू को डिफाइन कर रहे हैं, सेल्फ रिपोर्ट इन्वेंट्रीज के बारे में बता रहे हैं, या फिर आप क्वेश्चनायर के बारे में बता रहे हैं, सेल्फ रेटिंग स्केल्स के बारे में बता रहे हैं, काफ़ी सारे मेथड्स है ना। आपने सभी जो अच्छे तरीके से बता दिए तो वहाँ से क्या जजमेंट निकल के आएगी, क्या इवेल्युएशन होगा कि इस बच्चे को एग्जाम आता है। यूजीसी नेट की बात करते हैं, वहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, आपके पास चार ऑप्शंस होते हैं ए बी सी डी। आप उनमें से किसी भी एक क्वेश्चन का आंसर करेंगे, आपके जो रिजल्ट्स में बता दिया जाएगा आपने नेट क्वालिफाई किया है या जेआरएफ क्वालिफाई किया है। तो ये सभी क्या है, क्वेश्चनायर है। These questions assess your self, है ना, वो आप लोगों को क्या करेंगे, एसेस करें, आपकी इंफॉर्मेशन को चेकआउट कर रहे हैं। तो सिंपल यहाँ पर हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो जाता है, लिकर्ट स्केल हो जाता है, ओपन एंडेड क्वेश्चन हो सकते हैं, येस नो डायरेक्ट ही, बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन हो सकते हैं, येस नो आप ट्रू फॉल्स हो सकते हैं। नेक्स्ट आता है रेटिंग स्केल। अब रेटिंग स्केल का एक और एग्जाम्पल यहाँ पर हम रख सकते हैं। आप लोगों ने जोमेटो से कभी ना कभी खाना ऑर्डर किया होगा या फिर स्विगी, ठीक है भाई। तो आप जोमेटो या स्विगी से जब आपने ना ऑर्डर किया होगा ना, उसके बाद में आपके सामने ना रेटिंग आती है, ठीक है। रेटिंग कैसे? स्टार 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 स्टार, ठीक है। अभी क्या होता है, एक तो ये वाला रेटिंग आती है, रेटिंग फूड से रिलेटेड कि आप इस फूड को क्या रेटिंग देना चाहते हैं। एक जो डिलीवर करता है ना आजकल पर्सन्स, मैंने जब रिसेंटली ऑर्डर किया था तो वहाँ पर मैंने देखा कि वहाँ पर जो जिस पर्सन है, जो डिलीवरी बॉय थे, उन्होंने जो डिलीवर किया था पार्सल, तो वो वहाँ पर क्या था कि इनका पोलाइट नेचर है, आप कैसे उनको रेट करना चाहते हैं। आपने रेट किया, मैंने फोर फाइव स्टार रेट किया बस बंदे को फाइव स्टार मैंने दिया, तो आप कैसे देना चाहेंगे? Polite nature, yes polite nature था भाई, आ, या हम कहें कि एग्जैक्ट टाइमिंग, ठीक है, मिनिमम कॉल या मिनिमम मैसेज, कॉलिंग एक्सपीरियंस कैसा था, ये सभी चीज़ें। तो हमने कहा कि बिल्कुल मिनिमम मिनिमम मिनिमम, समझ पा रहे हैं ये क्या है? रेटिंग स्केल्स। तो rating scales are the tool use to measure, quantify a specific characteristics. हम एक कैरेक्टरिस्टिक्स को क्वांटिफाई करने की कोशिश करते हैं, नंबर्स में लेके जाने की कोशिश करते हैं, बिहेवियर को, फिनोमिना हो, किसी को भी। तो हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसका यूज किया जाता है various characteristics, attitude, behaviour, experience by assigning a numerical value. Numerical value की हेल्प से हम वहाँ पर है जो रिस्पॉन्स कर पा रहे हैं। जैसे कि हमने बताया फोर स्टार, फाइव स्टार, ये जानने में हमारी मदद करेंगे। समझ पा रहे हैं हमारे एटीट्यूड, हमारे बिहेवियर, हमारे एक्सपीरियंस को कैसा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आता है thought listening and thought listening and think a aloud procedure. हाँ भाई, थॉट लिसनिंग, आप सोच रहे होंगे मैं इतना स्लो स्लो क्यों बोल रहा था ना, भाई मैं एग्जाम्पल सोचने लग जाता हूँ जब आपके बारे, जब मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, मैं एग्जाम्पल मेरे माइंड में चलने लग जाता है। तो थॉट लिसनिंग का एग्जाम्पल मैं दूंगा आप लोगों को। मान लीजिए मैं अभी कहूँ कि रिसेंटली जब मैंने ऐसा बोला thought listening and think a loud process, तो आपके माइंड में वो थॉट क्या आया, ऐसा सुन के कौन सा थॉट आपके दिमाग में आया, बताओ मुझे आप। उस थॉट को आप राइट करें, या इसको एग्जाम्पल को और सिंप्लीफाई कर देते हैं, इस एग्जाम्पल को नहीं बल्कि अलग जो हमारा पहले वाला एग्जाम्पल है जीएडी को। जीएडी वाले पेशेंट को हम क्या कहेंगे, जनरल एंजाइटी। उसको पता है कि भाई वो एक्सेसिव वरी कर रहा है, है ना। तो एक्सेसिव वरी में जो जो थॉट वो आ रहे हैं, जितने भी थॉट उसके माइंड में स्टक कर रहे हैं, उन सभी थॉट को वो पेपर पे लिखना शुरू कर दे और सीरीज में लिखे, जो सबसे पहले आया वो पहले, जो बाद में आया वो बाद में, ठीक है। इससे हमें पता चलेगा वो पर्सन किस प्रॉब्लम से ज़्यादा सफ़र कर रहा है, लाइफ का कौन सा एस्पेक्ट उसे परेशान कर रहा है, समझ पा रहे हैं। नेक्स्ट आता है think aloud procedure. Think aloud procedure क्या कहेगा भाई, जो प्रॉब्लम या जो फीलिंग आपके अंदर है आप उसको बाहर एक्सप्रेस करना। इसका बेस्ट एग्जांपल देने की कोशिश करूं तो जैसे कि मान लीजिए आप किसी को प्रपोज करने के लिए जा रहे हैं, हो सकता है आप लड़के को जा रहे हो, हो सकता है आप लड़की को प्रपोज करने के लिए जा रहे हो, तो कहीं ना कहीं आप लोग जब देखेंगे, जब आप किसी से बात कर रहे हैं ना, स्पेशली इस मैटर पर, तो आपके अंदर से बात ही नहीं निकलेगी भाई, समझ रहे हैं आप।
न जाने क्या बोलते क्या बोल जाएंगे। देखिए अभी मैं स्पेसिफिक कुछ शब्द नहीं बता पा रहा, तो ये क्या है, लाउड प्रोसीजर। अगर मैं बता पा रहा हूं तो लाउड प्रोसीजर मीन जो मेरे ब्रेन में थॉट आ रहे हैं मैं उनको बाहर निकाल दूं। बेस्ट एग्जाम्पल, मजा आया सुन के, आपको अच्छा लगा, किसी की याद आई। तो clinicians are sometime interested in particular thought that are experienced by client in a situation such as phobia exposure role. मान लीजिए किसी को फोबिया है तो वो किस प्रॉब्लम से सफर कर रहा है, सबसे पहले उन थॉट्स को वो लिखना शुरू कर दे। थॉट लिसनिंग, ठीक है, थॉट लिसनिंग मीन्स आप अपने विचारों को सुन रहे हैं, ध्यान से आप सुन रहे हैं। थिंक अलाउड प्रोसीजर मीन्स आप अपने थॉट्स को जोर जोर से वर्बलाइज कर रहे हैं, बाहर निकाल रहे हैं, भाई बोल रहे हैं आप, ठीक है। अब बात आती है direct observation and self monitoring की। Direct observation and self monitoring क्या होता है? सेल्फ मॉनिटरिंग के एग्जाम्पल मैं आपको दे चुका हूँ, डिजिटल वेलबींग, है ना, एग्जाम्पल काफ़ी अच्छा था। अब बात करते हैं डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन की। डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन क्या होगा कि मान लीजिए आपने किसी को पहली बार देखा, ठीक है, एग्जाम्पल है, सिर्फ एग्जाम्पल से समझिएगा, आप इसको ज़्यादा सीरियस मत लीजिएगा। आप लोग क्या है, आप मान लीजिए आप ट्वेंटी थ्री ईयर ओल्ड कोई बॉय है, को आप पसंद करते हैं, ठीक है, ठीक है, आप बॉय है तो ऑब्वियस है कि हम रुचि की बात कर रहे हैं यहाँ पर। रुचि को भाई ये बच्चा पसंद है, ये ट्वेंटी थ्री ईयर ओल्ड और सॉरी <laughs> ट्वेंटी थ्री ईयर ओल्ड बॉय है, तो रुचि इसको पसंद करती है। अभी रुचि ने इसको देखा, देखिए नॉर्मल में एग्जाम्पल अब ऐसे इसको रिलेट करेंगे हम जीएडी वाले एग्जाम्पल से। रुचि ने देखा, अच्छा आ, ये इस टाइम घर से निकलता है, मान लीजिए उनके आसपास कोई घर है, इस टाइम घर से निकलता है, अच्छा इस वाली बस में बैठता है, ठीक है, तो हो सकता है अकॉर्डिंग टू टाइम की ड्रेसिंग सेंस से लेकर उसके जो हैंडबैग है उससे रिलेट करके उसने एक एस्टिमेट लगाया, यार इसकी जो जॉब होगी ना वो शायद बैंकिंग सेक्टर में होगी, आई थिंक, है ना, पॉसिबल एस्टिमेट लगाना means you are observing someone and estimate about him. समझ पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं। तो यहाँ पर जीएडी का क्या मीनिंग है, यहाँ पर जीएडी का कैसे एग्जांपल रिलेट करना है आपको, direct observation. Observation means you are observing someone in order to assess information about that person. समझ रहे हैं? तो जीएडी में क्या होगा, आप उसको ऑब्जर्व करेंगे, हो सकता है आप क्लास में ऑब्जर्व कर रहे हैं, हो सकता है फैमिली में ऑब्जर्व कर रहे हैं, हो सकता है प्लेग्राउंड में ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो ऑब्जर्व करना सीधी सी बात है यार, हम किसी को देखकर कुछ इन्फॉर्मेशन निकाल रहे हैं तो वो डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन है। हमारी लाइफ में ये हमने हंड्रेड ऑफ टाइम किया है, है ना। तो direct observation technique where behaviour is systematically recorded real time without interferences. आप कोशिश करते हैं, रुचि यहाँ पे बार बार कोशिश करेगी कि उसको उसके बारे में बताना लगे कि वो कोई उसको ऑब्जर्व कर रहा है। मान लीजिए कई बार ऐसा होता है कि जब हमें कोई ऑब्जर्व कर रहा है हमें पता चल जाता है।
है ना। तो भाई इस 23 ईयर ओल्ड बॉय को भी पता चल जाएगा, अब ये समझ पा रहे हैं, तो इसको भी पता चलेगा अच्छा रुचि ऑब्जर्व कर रही है। तो इन सभी चीज़ें, इन ऑब्जर्वेशंस के टाइप को हम पढ़ते हैं। सेल्फ मॉनिटरिंग अभी मैं बता दिया, जैसे कि cognitive behavioural therapy tech, sorry cognitive behavioural technique that involve individual observing and recording their own behaviour, thought, emotion, physiological response over time. और एग्जांपल सेल्फ डिजिटल वेलबींग, जहां पर आपको पता चलता है आपका स्क्रीन टाइम क्या है, व्हाट्सएप यूजेज कितना है, इंस्टाग्राम कितना यूज़ किया, कैमरा, टी मेमो या कीप नोट जो भी आप यूज़ करते हैं, वो सभी एप्लीकेशंस आपने कितने यूज़ किए, वो सेल्फ मॉनिटरिंग के अंडर आ जाएंगे, ठीक है। टाइप ऑफ डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन, अब टाइप की बात करते हैं, continuous observation. Continuous observation means आप लगातार किसी को ऑब्जर्व कर रहे हैं, लगातार ऑब्जर्व करने पर हो सकता है उसको पता चल जाए, जैसा कि अभी मैंने बताया रुचि लगातार ऑब्जर्व कर रही है, आरओ को पता चल गया, मान लीजिए आरओ की एज है जो 23 ईयर है, ठीक है, तो आरओ को पता चल जाता है, तो हो सकता है नेक्स्ट स्टेप ड्रेसिंग सेंस में इंप्रूव होना शुरू हो जाए। अब जब आरओ को ये पता चल जाएगा कि रुचि उसे ऑब्जर्व कर रही है, तो कहीं ना कहीं वहां पर हॉथ्रोन इफेक्ट, हॉथ्रोन इफेक्ट क्या होता है कि यहाँ पर ऑब्जर्व जो पर्सन है जिसको ऑब्जर्व किया जा रहा है उसको पता चल जाता है और उसकी परफॉर्मेंस में चेंज आ जाता है, जिसके कहेंगे हॉथ्रोन इफेक्ट। समझ पा रहे? तो कॉन्टिन्यूअस मॉनिटरिंग, आप कॉन्टिन्यूअसली उसको मॉनिटर करें, कॉन्टिन्यूअसली ऑब्जर्वेशन चल रही है वहाँ। टाइम एलोकेशन की बात करते हैं, रैंडमली सिलेक्टेड प्लेस, आपने अचानक से देखा मॉल में गया है आरओ, वहां पर आपने ऑब्जर्व करना शुरू कर दिया, समझ पाए? ये सिर्फ एग्जाम्पल है, ठीक है, एग्जाम्पल। टाइम एलोकेशन मीन्स आप कहीं भी टाइम एलोकेट करें, रैंडमली आप रिकॉर्डिंग शुरू कर दें, ठीक है, और फिर आप ये बिहेवियर देख सकते हैं कि उनमें पहले क्या, वो किन एक्टिविटीज़ में थे, आपके ऑब्जर्व करने के बाद वो कैसा करने लगे हैं, ये सभी चीज़ें आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं अनऑब्ट्रूसिव ऑब्जर्वेशन की। अनऑब्ट्रूसिव ऑब्जर्वेशन क्या कहती है? एक ऐसा स्टडी बिहेवियर नेचुरल सेटिंग में without the subject being aware that they are being observe. अभी हमने ऊपर क्या स्टडी किया भाई, टाइम एलोकेशन। इससे पहले हमने कॉन्टिन्यूअस, कॉन्टिन्यूअस में क्या होता था, ऑब्जर्व जो जिसे हम ऑब्जर्व करें तो उसको पता चल जाता था, इसलिए वो हॉथ्रोन इफेक्ट हो जाता था, वहां पे वो अपनी परफॉर्मेंस में चेंज लेके आ जाता है, अपनी एक्टिविटीज में चेंज लेके आ रहा था। अनऑब्ट्रूसिव में क्या होता है कि जो क्लाइंट है जिसे हम ऑब्जर्व करें उसको पता ही नहीं चलता, ठीक है, हम डायरेक्टली जैसे कि बस क्यू में आप कहीं दूर खड़े हैं, आप बस की जो लाइन लगी हुई है वहां पर, आप उसमें उनको ऑब्जर्व कर रहे हैं। स्टूडेंट में आपने टॉपिक दे दिया, डिस्कशन करें, वो टॉपिक में इतना इमर्स हो गए हैं स्टूडेंट कि अब वो आपकी तरफ ध्यान ही नहीं है, समझ पा रहे हैं, उनको पता ही नहीं कोई हमें ऑब्जर्व कर रहा है। ऐसा होता है ना कई बार हम आपस में बात करते होते हैं, टीचर्स पीछे से हमें सुनते होते हैं, तो वो क्या है, अनऑब्ट्रूसिव ऑब्जर्वेशन, ठीक है। अब आता है disguised field observation. Disguised field observation क्या कहता है कि यहाँ पर जो रिसर्चर है, एनालिसिस जो कर, करेगा पर्सन, वो उस मेंबर को, उस ग्रुप को ज्वाइन करेगा डाटा को कलेक्ट करने के लिए।
उस ग्रुप का मेंबर बनेगा, फिर वहाँ ऑब्जर्वेशन शुरू होगी, उस ऑब्जर्वेशन को बोलते हैं डिस्गाइज्ड फील्ड ऑब्जर्वेशन। ठीक है, यहाँ पर ऑब्जर्वर को डिसाइड करना होगा एक कंप्लीट पार्टिसिपेंट की तरह, in which they are studying something they are a member of. अब बात करते हैं एनालॉग ऑब्जर्वेशंस। एनालॉग ऑब्जर्वेशंस किसे कहेंगे? जहां पर हम एक ऐसा एनवायरनमेंट बना दें, साइमुलेटेड ऑब्जर्वेशन या स्ट्रक्चर्ड ऑब्जर्वेशन भी इसको कहेंगे, एक ऐसा एनवायरनमेंट बना दे जैसे कि फोटोशूट होते हैं, आपने देखा होगा कि जो एक्टर्स और एक्टर्स होती हैं वे एक स्पेसिफिक जगह पे जाके फोटोशूट करवाते हैं। अगर फॉर एग्जांपल मैं देना चाहूँ, मान लीजिए कहीं प्राइवेट जेट के आजकल काफ़ी चले हुए हैं, आप सोशल मीडिया में देखेंगे तो जो बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ हैं वो क्या करते हैं, फ़ोटोशूट करवाते हैं प्राइवेट जेट में। आप उनकी फ़ोटोज़ को देखेंगे, वहाँ से आपको ऐसा लगेगा कि अच्छा इन्होंने तो प्राइवेट जेट ले लिया है या प्राइवेट जेट में यहाँ पर तो सफ़र चल रहा है भाई इनका। ठीक है, तो आप लोग क्या देखेंगे कि ये तो प्राइवेट जेट है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। कहने का मतलब ये है भाई वहाँ पर एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट कर दिया जाता है जो सिमिलर है नेचुरल एनवायरनमेंट के, लेकिन वहाँ पर कंट्रोल्ड मैनर में आप किसी को ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, वहाँ पर आप चेंज लेके आ सकते हैं अपनी मर्जी से, उसे कहेंगे एनालॉग ऑब्जर्वेशन। ठीक है, तो हम क्या कहेंगे, research method use to study behaviour in a controlled और simulated setting that represent a real world condition, जो कि एक रियल वर्ल्ड कंडीशन को रिप्रेजेंट करती है, जैसे कि प्राइवेट जेट, या फिर हमने बड़ी बड़ी स्क्रीन लगा दी three D nine D movies वाली, है ना, होता है ना कि वहाँ पर तो हम गॉगल्स डालते हैं उनको देखने के लिए, लेकिन मान लीजिए पूरी बड़ी बड़ी स्क्रीन हमारे चारों तरफ है, आपको ये लगेगा कि अरे यार ये तो जंगल है, ये शेर है, जो भी सीन वहाँ पर चल रहा होगा। ठीक है, तो in analogue observation researcher create a replicate specific situations environment in which they can observe और manipulate the behaviour of interest under controlled conditions. समझ पा रहे हैं? तो ये क्या थे असेसमेंट के मेथड थे। यहाँ पर हमारा चैप्टर हो जाता है कंप्लीट। होपफुली आपको यहाँ पर कंटेंट अच्छा लगा होगा और टॉपिक समझ में भी आए होंगे कि कौन-कौन से असेसमेंट के मेथड है जो हम यूज कर सकते हैं इन क्लिनिकल सेटिंग में। ठीक है, अब इन सभी मेथड्स की हेल्प से हम किसी का बिहेवियर असेस करेंगे। नेक्स्ट चैप्टर में हम फिर नेक्स्ट चैप्टर डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Thanks for watching this video, have a nice day.